ऐसी धाकड़ है धाकड़ है ऐसी धाकड़ है ऐसी धाकड़ है धाकड़ है ऐसी धाकड़ है ऐसी धाकड़ है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। दंगल से सिर्फ इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाली जायरा वसीम ने बॉलीवुड छोड़ने का ऐलान करते हुए सबको चौंका दिया है। उनके इस फैसले के पीछे धर्म को वजह बताया जा रहा है। दरअसल जायरा ने अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक इमोशनल नोट शेयर किया है। अपनी पोस्ट में जायरा ने बॉलीवुड को छोड़ने के पीछे जो कारण बताया है वह काफ़ी हैरान करने वाला था। जायरा ने कहा कि फिल्म के कारण वह अपने धर्म और ईमान से दूर हो रही थीं, इस वजह से वह अब इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं रहना चाहती। पाँच साल पहले मैंने एक फैसला किया था जिसमें हमेशा के लिए मेरा जीवन बदल दिया। मैंने बॉलीवुड में कदम रखा और इससे मेरे लिए अपार लोकप्रियता के दरवाजे खुले। मैं जनता के ध्यान का केंद्र बनने लगी। मुझे कामयाबी की मिसाल की तरह पेश किया गया और अक्सर युवाओं के लिए रोल मॉडल भी बताया गया। आज जब मैंने बॉलीवुड में पाँच साल पूरे कर लिए हैं, तब मैं ये बात स्वीकार करना चाहती हूँ कि इस पहचान से यानी अपने काम को लेकर खुश नहीं हूँ। लंबे समय से मैं ये महसूस कर रही हूँ कि मैंने कुछ और बनने के लिए संघर्ष किया। इस क्षेत्र में मुझे बहुत प्यार, सहयोग और तारीफ़ें दी, लेकिन यह मुझे गुमराही के रास्ते पर भी ले आया। मैं खामोशी से और अनजाने में अपने ईमान से बाहर निकल गई। मैंने ऐसे माहौल में काम करना जारी रखा जिसने लगातार मेरे ईमान में दखल अंदाजी की। मैंने धर्म के साथ मेरा रिश्ता खतरे में आ गया। मैं नज़रअंदाज करके आगे बढ़ती रही और अपने आप को अस्वस्थ करती रही। जो मैं कर रही हूँ सही है और इसका मुझ पर फर्क नहीं पड़ रहा। मैंने अपने जीवन से सारी बरकतें खो दी। सोशल मीडिया पर फैंस के बीच यह भी चर्चा है कि जायरा ने यह पोस्ट किसी दबाव में लिखा है। इस पर अब बहस छिड़ गई है। कुछ लोग धर्म को वजह बताने को लेकर जायरा को गलत बता रहे हैं और ट्रोल भी कर रहे हैं। ट्रोलर्स का कहना है कि एक्टिंग छोड़ना उनकी अपनी पसंद हो सकती है, लेकिन धर्म को वजह बताना सही नहीं है। वहीं कुछ लोग उनके समर्थन में भी उतर आए हैं। जायरा वसीम के फैसले पर जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया। उमर ने लिखा कि हम कौन होते हैं उनसे यह सवाल करने वाले, यह उनकी जिंदगी है जिसे वह खुश रख सकती हैं। ज़ारा के इस अनाउंसमेंट के बाद जहां कुछ लोगों को दुख हुआ तो वहीं कुछ लोगों को इस पर सही करार दिया है। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों का कहना है कि ज़ायरा अपने धर्म के रास्ते आ गई हैं। वहीं किसी की राय में यह कमजोरी और कामचोरी नारीवादी के चेहरे पर भारी थप्पड़ है। वहीं बॉलीवुड सिंगर अभिजीत भट्टाचार्य और एक्टर रजा मुराद ने भी अपनी रिएक्शन इस पर दिया है। सिंगर अभिजीत ने इस पर अनाउंसमेंट को जायरा का एक नाटक बताया है।
इस बीच बॉलीवुड एक्ट्रेस रवीना टंडन ने भी जायरा के इस फैसले पर नाराजगी जताई है। रवीना ने ट्वीट पर लिखा कि कोई फर्क नहीं पड़ता अगर वह लोग जिन्होंने महज दो फिल्मों में काम किया है इस इंडस्ट्री के प्रति कृतज्ञता महसूस नहीं करते हैं कि उन्हें यह क्या-क्या मिल रहा है। उन्होंने आगे आशा करी कि वह शांति के साथ यहां से निकल जाएं और अपने उल्टे रास्ते पर चलने वाली सोच को खुद तक ही सीमित रखें। बता दें कि जायरा वसीम ने आमिर खान की बेटी का किरदार फिल्म दंगल में निभाया था। दंगल फिल्म में 2016 में रिलीज हुई थी। इस फिल्म के बाद जायरा सीक्रेट सुपरस्टार में भी नजर आई थी। अब वह सोनाली बोस की फिल्म द स्काई इज पिंक में बड़े पर्दे पर नजर आएंगी। फिल्म के मेकर्स ने उनके इस फैसले को सही बताया है। तो ये थी ज़ायरा वसीम का अनाउंसमेंट जो कि उन्होंने बॉलीवुड छोड़ने का फैसला लिया है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ।